अज हम लोग देखेंगे SOP 6 वीडियो किस तरह वर्क करता है जैसे मैंने यहाँ पर SOP 6 दिया हुआ है मैंने इसके पर राइट लिक किया और यहाँ पर Google Chrome ओपन करने का यह जो है फाइल मेरी वीडियो रन हो रही है वीडियो रन किया मैंने इसके लिए क्या code यूज किया कैसे वर्क किया वही हम लोग देखेंगे और आपको एक्जाम में वही code बाहर करके वैसे के वैसे ही टाइप करना है टाइप करने का तरीका किस तरह रहेगा मैं explain करूंगा तो यहाँ पर मैंने वीडियो का यह MP4 फाइल पहले ही डाउनलोड किया है नेट से आपको डाउनलोड नहीं करना है यह फाइल में रखोंगा same इसका code देखते हम लोग यहाँ पे मैंने open with notepad किया code क्या है वह देखो code में starting में document type html यह first line हो गया आपका बाहर करने के लिए second line यह third line heading और fourth line title head के अंदर ही four number title जो भी tag open किया हुआ है जैसे यह tag open किया है इसे close यहाँ पे किया हुआ है head open किया हुआ है head के अंदर title होता है head यहाँ पे close किया है head four में open किया title head three में open किया five में आपका close होना ही चाहिए यह कोई भी प्रोग्राम रहें दू मतलब है SOP five रहें दो six रहें दो seven रहें दो हर टाइम ऐसे ही लिखना है यह five lines आपको pad करना है title का नाम हमेशा change हो जाएगा title कहां पर होता है जैसे मैं यहाँ पर double click करके यह फाइला भी रन नहीं हो रही है देखो यहाँ पर वोट आय रही है यहाँ पर यह जो title दिखाय रहे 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 है वीडियो डेमो करके यह title है यह title मैंने यहाँ पर वीडियो डेमो के जगे पर मैंने खाली वीडियो रखा तो वीडियो आएगा title head को close किया यह फाइलाइन कोई भी एस ओपी रहने दो html की आपको फाइलाइन बायाड करना है यहाँ पर जो आपका प्रोग्राम रहेगा उसका नाम डालना है जो भी लिखा है डिस्प्ले वीडियो बोला रहेगा डिस्प्ले आडियो रहेगा यह वीडियो आप आडिय में बोडी आए आपका बोडी स्टार्ट होते है यहाँ से और बोडी क्लोज यहाँ पर होती है यह six line बायड करना है document type HTML दो या तिन तिन बार बाहर करने के लिए आप लिखो किस तरह लिखा जाता है वो देखो यहाँ पर बोडी में यहाँ पे six में seven में लिखावा यहाँ यहाँ पे मैंने वीडियो यह निकाल देता हूं में मैंने लिखा खाली वीडियो क्या लिखा मैंने seven में वीडियो वीडियो कौन सा फाइल लेकर आना हमें तो मैंने बोला source source यह भी source ही है source source reference दिया हुए source src is equal to जो आपने फाइल दिया है उसका नाम और उसका extension मतलब मैंने यहाँ पे a.mp4 लिखा अगर मैंने यह नहीं लिखा यहाँ और फाइल को से वैज कर रहा हूं से वैज मैंने फाइल को नाम देने का एंडायम डेक्स्टॉप पर ही sop6 मैंने यहाँ पे 61 या तो मैंने यहाँ पे नाम देता हूँ 61 करके या तो six निकाल देता हूँ sop my करके लिख देता हूं dot html मतलों यहाँ पे आपको question में लिखा रहेगा है वही फाइल का नाम देना है तो यहाँ पर फाइल का नाम मुझे नहीं लगता है कि एसोपी में दिया वा दिया रहेगा तो लेकिन मैं एसोपी माई HTML करके सेव कर लिया अब मैं यह फाइल ऊपर रन करके देख रहा था हूँ यहाँ पर इसको जैसे मैं ओपन विद इस गूगल 4 और इस फाइल को सेव करता हूँ और इसे मैं वापस रन करके देखता हूँ तो मेरा वीडियो चलूगा वीडियो चलू नहीं हुआ वीडियो का खाली इमेज दिखाए दे रहे है यह 12356 यह आया नंबर है वाजो के यह मैं निकाल दूँगा बाद में यह 123456 क्या नंबर यह मैंने 7 में वीडियो लिखा source में मैंने क्या लिखा यहां पे source a.mp4 बस इतना ही code आपको इबाएड करना है बाकी का तो same हर एक SOP के लिए यूज होता है वीडियो लेकिन वीडियो का height और width जितना दिया हूआ है मतलब exam के लिए उन्होंने दिया हूआ है height और width कितना होन है लिखना है कैसे height is equal to double comma 150 double complete बाद में लिखा width लिखा और उससे भी मैंने double comma 150 लिखा और double complete किया और auto control में नहीं लिख रहा हूँ यहां पे मैंने इतना लिखा देखो वीडियो को specify height दिया अभी मैं इस फाइल को save करता हूँ और इससे run करके देख लेता हूँ देखो size कम हो गई लेकिन play button नहीं है न start हो रहा है इसके लिए कमपल से आपको यहां पे क्या लिखना है autoplay controls इतना line आपको पूरा भाइड करना है seven number आप exam के time भी pencil से बाजू में लिखो एक number दो number ती number चार number बाद में रफ कर दो लेकिन आपको one number में यह document type HTML लिखना है second number में HTML third line में आपको head लिखना है title जो आपको title देना है head close करना है body start होगा और यही बायाड करना आपको video और यहाँ पे a.mp4 करके लिखना क्योंकि मैं आपके desktop में a.mp4 file डालके रख देता हूँ और उसके बाद अगर वो run नहीं हुआ file तो यहाँ पे नीचे लिखा वाए your video will not supporting this browser क्योंकि आपके question में यह question में अंसर दिया हुए उन्होंने when the video tag is not supported तो वहाँ पे कुछ message आना चाहिए तो message में क्या लिका है not supported मैंने अगर इसको और कम कर दिया not supporting in browser ऐसे भी लिख सकता हुए अगर नहीं चला तो और यहाँ पे वीडियो को क्या किया मैंने यह वीडियो यहाँ पे चालू किया था यह वीडियो यहाँ पे क्या किया मतलब यह नंबर हो गया 8 नंबर आपका और यह हो गया 9 नंबर और यह नंबर हो गया 10 अभी इस फाइल को मैं सेव कर रहा हूं तब जैके अगर मैं इसको रन कर रहा हूं control तो दिया हुआ है control देने के वज़े से यह play हो गया अभी question में ऐसे भी दिया उन्होंने six मैं से question दिया है एक तो साहिष दिया था वन फिफ्टी वाइं फिफ्टी अभी दूसरा साहिष दिया उन्होंने 300 by 300 मैंने इस 300 को यहाँ पे लिखा और यहाँ पे 300 लिखा और इस फाइल को क्या क्या मैंने save कर दिया और यहाँ पे मैंने play कर दिया मतलब आपको जो चाहिए size डाल सकते हैं मतलब मैंने 500 डालने तो 500 भी डाल सकते हैं अगर examer पूछता है तो यह 7 नमबर 8, 9, 10 नमबर तक आपका program बाइड करना है बस same program आप PC पे करने के पहले आप एक आपको जो examer का paper दिया जाएगा उसमें लिखो और उसके बाद same notepad में आपको type करना है और type करने के बाद last shape रहेगा आपका जब type होने के बाद file save as लिखा रहेगा तब web page लाइब उसको नाम दिया वाई video मतला एस ओपी six में लिखा है video dot html लिखा हुआ है क्या लिखा है video dot html अगर आप एस ओपी six का question read करोगे तो आपको देखेगा वहाँ पे इधर उपर heading यहाँ ने कुछ भी नहीं लिखा यह देखो वीडियो यहाँ पर भी आया मैंने plan किया मतलब इस प्रोग्राम में यहाँ पर मैंने h1 header 1 अगर देना है तो दे सकता हूँ मैं देख के यहाँ पर क्या लिखा सकता हूँ my video करके मैंने क्या लिखा यहाँ पर heading भी दे सकता हूँ आपको इतना भी लिखने की जोरवत नहीं है मेरे खाल से लिखोई मत वो my video और यह h1 भी देना है तो दे सकते हो लेकिन h1 का मिनिंग क्या होगा यह उपर आ जाएगा आया तो नहीं है आपर देखते हैं दिख नहीं रहे हैं यहाँ फाइल से नहीं हुआ फाइल वापस से व्याज़ करता हूँ मैं dot html क्या नाम दिया मैं ने dot html करके save किया फाइल डेक्स्टॉप में save किया फाइल यस किया और मैंने यहाँ पर इस फाइल को क्लोज करता हूँ जब मैं इसे रन करना है मैंने यहाँ यह फाइल है इसको राइट लिक करके open with browser google chrome में open करो तब रन होगा दूसरे browser में रन नहीं होता है देखो यहाँ पर आया है my video करके प्रोग्राम बाइड करना है तो इतना ही है लिखके लो बुक के उपर और यही program same to same इसको बाइड करो और run करने कि कोशिश करो थैंक्यू मैं इसके बाद सूपी फाइड आल देता हूँ मैंने इसे save कर लिया मैंने इसे close कर दिया और इक है